Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आपको किसी भी वेबसाइट का या किसी भी आर्टिकल पेजेस का title, description, URL, alt tags, heading H1 से लेकर एच सिक्स तक कैसे आपको पता करना है। जब आप अपने आर्टिकल को पब्लिश करते हैं तो हमें वहाँ पे चेक करना होता है, कोई भी चीज़ हम यहाँ पे मिसिंग हो जाती है तो हम चेक कर सकते हैं कि Title हमने क्या डाला हुआ है, Description हमने क्या डाला हुआ है, URL हमने क्या डाला हुआ है, इमेज ऑल टैग हमने डाला या नहीं डाला हुआ है, क्या चीज़ में मिसिंग है, हेडिंग हमने एच वन से लेकर एच सिक्स तक क्या डाला हुआ है। हम किसी की भी वेबसाइट का, किसी के भी आर्टिकल का भी पता कर सकते हैं। मान लो कि आप अपने आर्टिकल लिख रहे हैं और वहाँ पे कुछ कीवर्ड ऐसे हैं कि जो उसका आपका पता नहीं लग रहा है, तो आप किसी का भी गूगल में जाके उस कीवर्ड को सर्च कर सकते हैं और जो वेबसाइट टॉप में आ रही है उस वेबसाइट को ओपन करके आप उसका Title, Description और URL और इमेजेस का पता लगा सकते हैं। उससे क्या होता है कि अगर वहाँ पे जो टॉप पर रैंक कर रहे हैं उसके अगर आप कुछ कीवर्ड वहाँ से चुरा के अपने Title, Description और URL में यूज़ कर सकते हैं तो आपका भी पोस्ट वहाँ पे रैंक होने का कुछ चांस हो जाते हैं। लेकिन डिपेंड करेगा कि आपका वेबसाइट का डीए कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक Google chrome extension है, उससे आप पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऊबर सजेस्ट मैंने ओपन किया हुआ है, मैं इस पे यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी गूगल एक्सटेंशन को यूज़ किया हुआ है, ऐड टू क्रोम किया हुआ है। मैं तो इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊबर सजेस्ट का भी Title बता देगा कि यहाँ पे नील पटेल जी ने अपने इस टूल्स में क्या Title डाला हुआ है। तो इन्होंने डाला हुआ कि Ubersuggest free keyword tools generate more suggestion, ठीक है। अब Description भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कीवर्ड भी, कीवर्ड इनका मिसिंग है, ठीक है, URL भी है, ठीक है, और यहाँ पे रोबोट टैक्स भी है। एच वन से लेकर एच सिक्स तक इन्होंने क्या क्या मिसिंग है और क्या क्या डाला हुआ वो भी आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो हम यहाँ पे हेडिंग पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे एच वन इन्होंने क्या डाला हुआ है, एच टू क्या डाला हुआ है, एच थ्री क्या डाला हुआ है, वो यहाँ पे सारे चीज़ें आपको दिखाई देता है। अब आप बात करें इमेज टैग की। अब इमेज यहाँ पे इनमें कितने हैं, पाँच इमेजेस हैं और विदाउट ऑल टैग कितने हैं, पाँच इमेजेस हैं। मतलब किसी भी इमेज में इन्होंने ऑल टैग यूज़ नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो इस वीडियो में फाइनली हम गूगल एक्सटेंशन की बात करेंगे कि वो कौन सा एक्सटेंशन है जिससे आप अपनी वेबसाइट या किसी की भी वेबसाइट का title, description, URL, meta tags और हेडिंग एच वन से लेकर एच सिक्स तक हमें कैसे पता करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपसे एक बात कहने चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो या अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको गूगल में आना है और गूगल में आके आपको सर्च करना है क्रोम एक्सटेंशन, ठीक है।
chrome extension, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाला लिंक आपको दिखाई देगा, इस पे हमें क्लिक करना होता है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो गूगल क्रोम का वेब स्टोर है वो ओपन हो जाता है। तो अब आपको यहाँ पे सर्च करना है S E O Meta in one click, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखना है कि S E O Meta one click और इस पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो Google chrome extension है वो आपको यहाँ पे शो होने लग गया है। इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा ऐड टू क्रोम, लेकिन मेरा अभी यहाँ पे क्या आ रहा है रिमूव फ्रॉम क्रोम, क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। आपको यहाँ पे, अ, उनका लोगो है आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे भी ऐसे है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ऐड टू क्रोम करना है और ऐड टू क्रोम करने के बाद आपको यहाँ पे थर्टी सेकेंड वेट करना होता है। वेट करने के बाद यहाँ पे नीचे लेफ्ट साइड में आपको डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पे ऐड टू क्रोम करना है और यहाँ पे आपको गूगल एक्सटेंशन आपको दिखाई देगा, ठीक है। ये सब आपको जब दिखाई देगा तो आपको क्या करना है, किसी भी वेबसाइट का, यानी कि आप अपनी आर्टिकल को भी चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कोई किसी का भी एक आर्टिकल ओपन करके देख लेता हूँ। मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे व्हाट इज़ सोशल मीडिया, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे बहुत सारे आर्टिकल है, लोगों के जो आर्टिकल लिखे हैं वो नीचे आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पे किसी से भी क्लिक कर लेता हूँ। मैं सोशल मीडिया व्हाट इज़ इस पर क्लिक करता हूँ मैं, सोशल मीडिया फैसिलिटी शेयर, ठीक है। अब यहाँ पे ओपन हो गया। अब इन्होंने जो आर्टिकल लिखा हुआ है, जो इनकी पोस्ट है, इसका पता करेंगे कि हम इन्होंने Title क्या डाला हुआ है, Description क्या डाला हुआ है, इन्होंने कौन-कौन से हेडिंग यहाँ पे डाला हुआ है। तो आपको इस पर क्लिक करना है, जो आपने अभी ये Google chrome extension को क्रोम में ऐड किया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे उन्होंने Title क्या डाला कि social media facility sharing ideas and thoughts, ठीक है। अब यहाँ पे इनका Description भी आ गया, कीवर्ड आर मिसिंग, इन्होंने जो कीवर्ड होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं meta keywords, वो इन्होंने यहाँ पे मिसिंग किया हुआ है, ठीक है। रैंक मैथ में जिसे फोकस कीवर्ड कहते हैं वो इनका यहाँ पे मिसिंग है। URL इन्होंने क्या डाला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे रोबोट टैग्स हो गया, यहाँ पे एच वन से लेकर एच सिक्स तक इन्होंने क्या क्या यूज़ किया। तो हम यहाँ पे हेडिंग पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे सोशल मीडिया डेफिनेशन, ठीक है, ये इनका क्या हो गया एच वन हुआ। अगर आपको यहाँ पे ट्रस्ट नहीं होता है तो आपको क्या करना होता है, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्पेक्ट करना है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे दिखाई देगा कि ये एच वन है या नहीं है।
एक्चुअली यहाँ पे है या नहीं है। तो हम यहाँ पे कोडिंग में इसे देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया एच वन, तो ये क्या है, यहाँ पे एच वन है, ठीक है। उसको मैं अगर लेके जाऊँगा तो यहाँ पे ये क्या हो रहा है, सेलेक्ट हो रहा है, तो ये क्या है, यहाँ पे एच वन है। ऐसे भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो Google chrome extension है ये बहुत ही अच्छा एक्सटेंशन है, इससे हमें अपने आर्टिकल के सारे मिसिंग पॉइंट का पता लग जाता है। कभी-कभी हम मिसिंग हो जाती है, हमें पता नहीं लगता कि हमने H two, H three, H four क्या डाला है, क्या नहीं डाला हुआ है। तो आप यहाँ पे जाके भी पता कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे टूल्स है, SEO के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आज आपके समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको अपने आर्टिकल या किसी भी वेबसाइट का यहाँ पे Title, Description, कीवर्ड या हेडिंग टैग्स, रोबो टैग्स कैसे आपको पता करना है, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पे Google chrome extension में जाके आपको SEO META in one click करके आपको डालना होता है, वहाँ पे आपको ऐड टू क्रोम करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके समझ में आ गया होगा कि कैसे करके मुझे अपने ऑन पेज SEO के मिसिंग पॉइंट को सही करना है, ठीक है, इस टूल की सहायता से, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपसे एक बात फिर से कहनी चाहूँगा, अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक फ्रेंड्स अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।